बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं general math के पेपर के बारे में, और ये पेपर आपके पास है Annual Exams 2024 का, जो कि आपके पास रिसेंट पेपर हुआ था एनुअल एग्ज़ाम के अंदर। तो आज हम देखने वाले हैं कि जो general math का पेपर था 2024 में होने वाला, वो सारे के सारे उनमें जो क्वेश्चन आए थे वो कहाँ से उठाए गए थे। बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो मुझे मैसेज कर रहे थे, सर हमें general math के Past Paper के बारे में बताएं जो एनुअल पेपर में, एनुअल एग्ज़ाम के अंदर हुआ था, और उसके जो क्वेश्चंस थे वो कहाँ कहाँ से उठाए गए थे, मतलब कि किन एक्सरसाइज से और कहाँ किस किस चैप्टर से उठाए गए थे। तो आज हम जो है वो इस वीडियो के अंदर उस Past Paper के बारे में बात करेंगे कि आपका वो Past Paper कहाँ से आया था। तो ये आपके सामने Past Paper है general math का 2024 का एनुअल एग्ज़ाम वाला। तो जल्दी से देखते हैं कि इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो कहाँ कहाँ से आए हैं। तो पहले मैं आपको ये पेपर दिखा देता हूँ, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। तो ये आप, आपके सामने ये सारे के सारा पेपर है, ये आपके पास फर्स्ट पेज है और ये आपके पास जो है वो सेकंड पेज है। तो ये आप इसका जो है वो स्क्रीनशॉट म्यूट करके वीडियो को जो है वो ले सकते हैं, रोक के वीडियो को ले सकते हैं। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं कि ये जो आपके पास सारे का सारा पेपर था ये आया कहाँ से था। तो सबसे जो पहला क्वेश्चन था स्टूडेंट्स, आपने साथ साथ मार्क करते जाना है, अपनी बुक सामने रख लें और साथ साथ जो है वो उसको मार्क कर लें। तो सबसे पहले आपने आना है जी एक्सरसाइज 1.1 पे। एक्सरसाइज 1.1 पे आपने क्वेश्चन नंबर 12 जो है, जहाँ पे मैंने 2024 जी लिखा हुआ है, जहाँ पे जी आएगा लफ्ज़ उसका मतलब जनरल होगा, ठीक है। तो मैंने हर क्वेश्चन के सामने जो general math का क्वेश्चन होगा उसके सामने जी लिखा हुआ होगा। तो 2024 जी लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 12 है ये, और इसके सामने 2015 में लिखा हुआ है कि दो दफ़ा ही आ चुका है 2015 में, और अभी रिसेंट जो आपको पेपर दिखाया है 2024 जनरल में, तो ये आ चुका है पेपर। पहला क्वेश्चन ये आपके पास है। आगे चलते हैं, देखते हैं जी दूसरा इसका पार्ट कहाँ से आया था। तो आपने आना है एक्सरसाइज 1.2 पे। एक्सरसाइज 1.2 पे थोड़ा सा नीचे आएंगे आप, तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर जो है वो क्वेश्चन नंबर मिलेगा 36। क्वेश्चन नंबर 36 है आपके पास एक्सरसाइज 1.2 का, और जहाँ मैंने लिखा हुआ है 2024 और जी लिखा हुआ है साथ में। तो ये पहला क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, इसके दोनों पार्ट मैंने आपको बता दिए। दूसरा क्वेश्चन का जो पहला पार्ट था वो आया था 2.1 एक्सरसाइज से, और ये क्वेश्चन नंबर 3 बनता है। क्वेश्चन नंबर 3 2.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर पेपर का बनता है 2, और इसका आपके पास पहला पार्ट है यानी कि ए पार्ट है। इसका बी पार्ट देखते हैं कहाँ से आया था। बी पार्ट के लिए आपने थोड़ा सा नीचे आना है, नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे एक्सरसाइज मिलेगी 2.2। ये आपके पास 2.2 से था, और 2.2 का ये क्वेश्चन नंबर कौन सा था, क्वेश्चन नंबर है 51। ये आप देख सकते हैं जहाँ पे लिखा हुआ है 2024 जी लिखा हुआ है साथ में। जी का मतलब जनरल है, यानी कि general math का क्वेश्चन ये है आपके पास। और ये arc sine log x x into y is equal to x plus y का स्क्वायर आपके पास। ये तो बनता है इसका क्वेश्चन नंबर 2 का सेकंड पार्ट पेपर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास बेसिकली एग्जांपल थी, एग्जांपल नंबर है आपके पास 26, पेज नंबर ये बनता है 85, और जहाँ पे लिखा हुआ है find the nth derivative of y is equal to e की power x into log x. तो ये 2024 में जनरल पेपर में आपको आया था। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पे आपके पास आपने आना है पेज नंबर है 108 पे, ये चैप्टर 3 है, चैप्टर 3 में पेज नंबर 108 है और यहाँ पे आपको मिलेगा क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 के सामने मैंने लिखा हुआ है 2024 जी, तो ये क्वेश्चन बनता है। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात लेते हैं तो ये 3.2 है एक्सरसाइज आपके सामने है और पहला क्वेश्चन है इसका, पहला क्वेश्चन ही आपके पास 2024 लिखा हुआ है ऊपर, तो इसको भी आप मार्क कर लेंगे। अगले क्वेश्चन की बात करें तो ये बेसिकली एग्जांपल है। एग्जांपल कौन सी है? एग्जांपल नंबर 14 है और पेज नंबर है 122, यानी कि 122 पेज है, चैप्टर 3 ही है और इसका आपके पास एग्जांपल नंबर 14 है और मैंने सामने लिखा हुआ है 2024। नेक्स्ट बात करते हैं जी, अगला क्वेश्चन बात करते हैं। अगले क्वेश्चन आया था आपके पास 4.4 से और 4.4 का जो क्वेश्चन नंबर आपके पास 13 है, क्वेश्चन नंबर 13, x की पावर 4 ओवर x की power 4 plus two x square plus one, सामने लिखा हुआ है 2024, तो इसको आप मार्क कर लेंगे। आगे बात करते हैं 4.5 से अगला क्वेश्चन था और 4.5 का क्वेश्चन नंबर कौन सा था जी? क्वेश्चन नंबर था 15, क्वेश्चन नंबर 15 सामने लिखा हुआ है 2024, तो इसको भी आप मार्क कर लेंगे। आगे चलें तो आगे जो वाला क्वेश्चन जो था वो 5.2 से था। 5.2 का कौन सा क्वेश्चन था देखते हैं। 5.2 का क्वेश्चन नंबर है 20, ये सामने मैंने लिखा हुआ है 2024 जी लिखा हुआ है, तो ये क्वेश्चन नंबर 20 बनता है पेपर का। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं जल्दी से। तो अगला क्वेश्चन आपको आया था 5.4 से। 5.4 में आपको पता है रिडक्शन फार्मूला वाले क्वेश्चन हैं और ये आपके पास आया था क्वेश्चन नंबर 24, ये आपके पास 2023 में भी आ चुका है और अभी जो मैंने आपको पेपर दिखाया है एनुअल वाला 2024 जनरल का, उसमें भी आ चुका है। तो ये था उसका अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं जी, अगला आपके पास एक बेसिकली थ्योरम आपको आया था। ये आया था थ्योरम आपको चैप्टर 6 से, जहाँ पे टेंजेंट्स एंड नॉर्मल वाले क्वेश्चन हैं। पेज नंबर मैं आपको बता देता हूँ 241 है, पेज नंबर 241 और थ्योरम है 6.20। ये मैंने सामने लिखा हुआ है 2024 जी लिखा हुआ है, तो जी का मतलब जनरल है, मैंने बताया था ऊपर। तो थ्योरम ये आया था बेसिकली आपको 2024 एनुअल के अंदर। अगले क्वेश्चन की बात करें तो आपके पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो 6.5 का क्वेश्चन नंबर 5 बनता है। आपने इसका स्केच बनाना था, तो ये क्वेश्चन नंबर 5 है, r is equal to a sine three theta, इसको भी आप मार्क कर लेंगे।
इसके बाद आगे चलें तो आपके पास अगला क्वेश्चन 6.6 एक्सरसाइज से था और कौन सा क्वेश्चन था, ये आपके पास क्वेश्चन नंबर सेवन है जहाँ पे 2024 लिखा हुआ है। तो ये क्वेश्चन नंबर सेवन आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है। ये मैं आपको बता दूं कि मैं तरतीब से बता रहा हूँ क्वेश्चन, तो जैसे जैसे वहाँ पे पेपर में तरतीब के साथ क्वेश्चन है वैसे ही मैं आपको तरतीब से बताता जा रहा हूँ। आगे बात करें तो अगला जो क्वेश्चन था वो 6.7 से था। 6.7 का कौन सा क्वेश्चन था, चलिए देखते हैं। आपने नीचे आना है तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 15 मिलेगा। आपने प्रूव करना है कि पीडल इक्वेशन जो होती है कर्व की वो ये होती है nine into R square minus A square equal to है एट पी स्क्वेयर। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर 15 बनता है एक्सरसाइज 6.7 का। आगे बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला जो क्वेश्चन है वो चैप्टर सेवन से था। चैप्टर सेवन की बेसिकली एग्जांपल है, एक एग्जांपल मिलेगी आपको पेज नंबर 284 पे, यानी कि दो सौ चौरासी पेज नंबर पे आपको मिलेगी एग्जांपल 8। तो इसमें आपने आइसमटोट फाइंड करने कर्व के, तो ये भी आपने 2024 लिखा हुआ है मैंने सामने, तो ये आप जो है वो कर सकते हैं। आगे बात करें तो 7.1 से अगला क्वेश्चन था। 7.1 से अगला क्वेश्चन था आपके पास, ये 2024 मैंने जी लिखा हुआ है, तो क्वेश्चन नंबर ये 8 बनता है, क्वेश्चन नंबर 8 है ये, तो इसको भी आपने जो है वो मार्क कर लेना है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको आया था बेसिकली ये आपके पास 293 पेज पे आपको एक्सरसाइज मिलेगी 7.2, 7.2 एक्सरसाइज मिलेगी, जहाँ पे आपने रिलेटिव एक्सट्रीमा फाइंड करना है। इसका जो क्वेश्चन नंबर 2 है इसके सामने मैंने लिखा हुआ है 2024 जी, तो ये क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट बनता है, इसको भी आपने मार्क कर लेना है। आगे बात करें तो आगे वाले आपके पास क्वेश्चन जो था वो 7.5 का पहला क्वेश्चन, 7.5 का पहला क्वेश्चन ये आपको आया था 2024 में, अभी जो पेपर मैंने आपको दिखाया है इसको भी मार्क कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ये आपके पास बनता है जो पेज नंबर आपके पास है 329, पेज नंबर 329 है और इसका जो चैप्टर नंबर 7 ही बनता है, इसमें आपने इंट्रिंसिक इक्वेशन फाइंड करनी है और ये क्वेश्चन बनता है जी क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17 जहाँ पे मैंने लिखा हुआ है 2024, तो इसको आपने मार्क कर लेना है क्वेश्चन नंबर 17। अगला जो क्वेश्चन है वो आपके पास बेसिकली 9.1 से था। 9.1 का कौन सा क्वेश्चन है जी, क्वेश्चन नंबर 5 है। ये देखिए 9.1 एक्सरसाइज है और इसका क्वेश्चन नंबर 5 है जहाँ पे पास्ट भी लिखा हुआ है और उसके सामने लिखा हुआ है 2024 जनरल, तो ये आपने जो है वो मार्क करना है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है 9.2 का बेसिकली ये क्वेश्चन नंबर बनता है 5, 9.2 का क्वेश्चन नंबर ये 5 है जहाँ पे लिखा हुआ है rectangular plate expands in such a way that its length, ये वाला जो क्वेश्चन है पेज नंबर 415 है और ये 2024 ऊपर लिखा भी हुआ है।
अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन आपको 9.6 से आया था। 9.6 का ये क्वेश्चन नंबर है आपके पास थ्री, क्वेश्चन नंबर थ्री है 9.6। ये लास्ट आपका पोर्शन बनता है, लास्ट सेक्शन बनता है general math का, तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री बनता है आपका पेपर वाला। अगर हम जो है वो इसके लास्ट क्वेश्चन की बात करें तो लास्ट क्वेश्चन आपको बेसिकली एग्जांपल आई थी एक, एग्जांपल कौन सा पेज है ये, ये आपको मिलेगी 460 पेज पे, 460 पेज नंबर है और इस पे आपको मिल जाएगी एग्जांपल नंबर फोर। तो ये है वो लास्ट क्वेश्चन जो पेपर में आपको आया था। तो आज की इस वीडियो में हमने general math Annual Exam के बारे में डिस्कस किया। सारे के सारे मैंने आपको क्वेश्चन मार्क करवा दिए हैं। अगर आपको नहीं पता चला तो वीडियो को रिवाइंड करके देख लें, दोबारा देख लें। अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन है, कोई नहीं, नहीं समझ आ रही है आपको, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। अगर आपको इसके नोट्स वगैरह चाहिए, calculus के, मेथड के या किसी और बुक के नोट्स चाहिए, तो आप हमारे गिवन नंबर पर राब्ता करके वो भी ले सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।